आई भागी ये तो बगल में पड़ा है।
प्यारे विद्यार्थियों, मैं Ashok Chhachhia, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान, राजकीय एलबीएस महाविद्यालय कोटपुतली। जैसा कि बच्चों आपको सर्वविदित है कि इस इस समय विश्व में कोरोना महामारी चल रही है तो ऐसे समय में हम विद्यार्थियों को घर पर, सॉरी, घर, स्कूल में ना बुलाकर घर पर ही उनको शिक्षा प्रदान करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसका एक माध्यम है ई ई लेक्चरर, यानी जिसके माध्यम से हम वीडियो बनाते हैं और वो वीडियो आप तक भिजवाते हैं। तो इसी कड़ी में हम आप पढ़ रहे हैं बीए पार्ट थर्ड ईयर का फ़र्स्ट पेपर, अर्थात प्रमुख राजनीतिक विचारक। इन प्रमुख राजनीतिक विचारकों में हम पढ़ेंगे निकोलो मैकियावेली। निकोलो मैकियावेली का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में इटली में हुआ, उसमें फ्लोरेंस में हुआ था। उसकी शिक्षा फ्लोरेंस के एक विद्यापीठ में हुई और इसी फ्लोरेंस गणराज्य के गृह एवं विदेश कार्यालय में उन्हें एक असाधारण, उन्हें एक साधारण लिपिक के रूप में नौकरी करने का अवसर मिला। अत्यंत परिश्रमी एवं असाधारण प्रतिभावान होने के कारण उसे इसी गणराज्य के गृह, विदेश व युद्ध के विभागों से संबंधित मंत्रालय में द्वितीय सचिव के पद पर नियुक्ति दी गई। यह विभिन्न विभिन्न यूरोपियन देशों में तेईस बार विभिन्न राजनीतिक मिशनों पर गया और उसे फ्रांस के सम्राट लुई द्वादश, पवित्र रोमन सम्राट मैक्सिमिलियन प्रथम, वेलेंटिनो के ड्यूक सीजर बोर्जिया, पोप पोप जूलियट द्वितीय और पोप अलेक्जेंडर तथा अलेक्जेंडर तक जैसी हस्तियों से मिलने का मौका मिला। पंद्रह सौ बावन ईस्वी तक वह गणराज्य के प्रभावशाली स्थिति प्राप्त कर चुका था और उसका भविष्य बहुत उत्तम दिख पड़ता था। किंतु इसी धर्म, इसी वर्ष फ्लोरेंस के सत्ताच्युत घूमने, सत्ताच्युत पुराने राज परिवार मेडिनी ने, मेडिनी में स्पेन के राजा के सहयोग से फ्लोरेंस गणराज्य का पर आक्रमण किया और भयभीत जनता ने अनुभव किया कि गणराज्य का जन नेता उसको इनकी रक्षा नहीं कर सकता, इसलिए उन्होंने गणराज्य के नेता को ही मार दिया। गणराज्य के अन्य प्रमुख पदाधिकारियों की तरह ही मैकियावेली ने उसके पद को से हटा दिया और उस पर मेदिनी वंश के शासक के विरुद्ध षड्यंत्र रचने के आरोप लगाकर जेल भेज दिया गया तथा उसे यातनाएँ दी गई। किसी प्रकार उसने अपने मित्रों की मदद से एक वर्ष बाद जेल से मुक्ति मिली, किंतु इसी, इसे राजनीति से संन्यास लेने की शर्त स्वीकारनी पड़ी और जीवन के अंतिम वर्ष उसने सैन कैशियानो नामक गाँव में अपने कार्य पर व्यतीत किए। उसके उसके दिन कार्य, उसके दिन कार्य पर ग्रामीण जन में जाते पहुँचते थे और प्राय एक प्रकार के आलस्य, उदासीनता व आवारागर्दी करने वाले व्यक्ति के रूप में ही उसकी पहचान हुई। किंतु शाम होते ही वह अपने घर लौट आता था। धूल व मैल मैल से सने हुए कपड़ों को उतार कर शाही दरबार शाही दरबार वाले वस्त्र धारण करता और अध्ययन में डूब जाता। मानसिक स्तर पर इतिहास के महापुरुषों के संभाण संभ्रा महापुरुषों से संभाषण यानी भाषण करता और निर्बलता, निराशा व मृत्यु के भय से मृत्यु के भय से मुक्त होकर स्वयं एक महापुरुष बन जाता और अनुभव व इतिहास से प्रभाव प्रभाव इतिहास से प्रमाणित तथ्यों को, सत्य को कागज़ पर उतार देता। यह संयोग ही था कि वर्ष जब सन उन्नीस, सन चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मेडिनी वंश के शासक राजतंत्र का जन अंत हुआ और गणतंत्र की स्थापना हुई, तब मैकियावेली ने सरकारी नौकरी में प्रवेश किया और वह गणराज्य के महत्वपूर्ण पद पर सेवारत था। इस तरह से उसका धीरे धीरे उस जीवन बीतता गया और मैकियावेली ने इस वर्ष संपूर्ण राजनीतिक घटनाक्रम के अनेक यथार्थवादी निष्कर्ष निकाले और उन्होंने अपना जीवन पर अच्छे से गुजारते रहे। अंततः यहाँ तक कि राजनीति का संबंध है, उसने युद्ध व पवित्र रूप में ईसाई धर्म गलत सद्गुणों को सिखाता सिखाता है। हिंसा राजनीति का अनिवार्य अंग है और सब उसका प्रयोग महान राजनीतिक साधनों के लिए किया करते हैं। यह उचित ही होता है कि गणराज्य की स्थापना गणराज्य की स्थापना क्रांति के द्वारा ही की जा सकती है। वुड्स ने पुत्रों ने उसे मार दिया गया। अतः इस तरह से उसका बचपन काल और जवानी इस तरह से बीतती हुई एक निराशा फिर आशा में परिवर्तित हो गई। तो आज का टॉपिक बच्चों हम आज इतना ही पढ़ेंगे मैकियावेली के साधारण यानी मैकियावेली के सामान्य जीवन, यानी वो वर्तमान युग का एक बहुत ही क्रूर विचारक कह सकते हैं, उसके विचार ऐसे ही हैं, लेकिन फिर भी हम सभी उसके विचारों को आज भी अपनाते हुए आ रहे हैं। तो कल हम देखेंगे मैकियावेली का जो भी उन्होंने सामान्य नियम जो दिए थे उनके बारे में।